सराय केला खरसावाज लेके चांडिल थाना अंतरगत कपाली के हसा डुगरी निवासी समीम एहमत को अग्यात अप्रादियों ने गोली मार दी गटना को अंजाम देने के बाद अप्रादी मौके पर फरार हो गए इधर गोली चलने की आवाज सुनकर पडोस के रहने वाले तनवीर आलम बहार निकले उन्होंने देखा कि समीम घाल अवस्ता में जमीन पर पड़े हुए हैं उन्होंने समीम को इलाज के लिए पहले ब्रह्मानन अस्पताल फिर बहतर इलाज के लिए टी एमेच ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने समीम को मृद्ध गोशित कर दिया तनवीर के अनुसार गोली समीम के कनपट्टी से लगते हुए उसके सिर पर जापसी चमीम पूर में चेपा पुल में रहते थे वह कुछ मा पहले ही हसा डुंगरी में शिफ्ट हुए थे वह होटल चलाकर भरन पोशन करते थे सूत्रों के अनुसार चमीम दुकान बंद कर रहे थे इसी दौरान किसी ने आवाज देकर उन्हें बुलाया इसके बाद उसे गोली मार दी गे पिल्हाल पुलिस जा चुछ जुटी हुए यहाँ होटल के चुटासर दुकान कोलने वाले कारोवारी समीम एहमर जो साम को अभी से अपना दुकान पंद करके इसी विचनों को कोई बुलाया और गली में आया और इस दौरान जो है उसे किसे ने गोली मारी है और इलाज के लिए पीमेस गया है जहां पर फतर जवाय है कि उसी मौत हो गई गया है हम दो चानवीन कर रहें कि कौन ऐसे अप्रादी थे क्यों उसने एक दिया और तहां पर हम दो इसको इजाज बढ़तार कर परड़ने की चारवाई कर रहे हैं कि सर इस्पोर्ट में क्या मिला आपको इस्पोर्ट में तभी कुछ खास नहीं है उसका हुखा मिला है जाँ चल रहा है कि अधिक कर दो तो वहां पर जाने के बाद थोड़ी दिर के बाद गूली चलने के वाज़ाई तो हम लोग न सुचे टैर और फटा वा गाड़ी का तो हम लोग 5 मिनट यहीं पर वेट कि उसके बाद जब चार तिन चार लड़का वो कह रहे थे कि वस्ती में गूली चली है दो जब लोग वहां पर चकरने लेख Butter लेख तो हमारे आउनर पड़े है तीस में रहे हैं थे तो थीए मेज़ मरे हैं दो कि आ किया कुछ पाता नहीं बूस्य यह कि कि मैं करीब साड़े नव हो दी तो आपको क्या लग रहा था महां परी आप तो पूरी ब्यूड जम गाई थी तो हम लोग जा करेगे हैं जब उनर पड़े हो हमारे तो हम लोग उठा जोने ले कर गई जा क्या नाम है अपका समीम एहमद किसे से कोई दुसमन नीता क्या नई अगर आप हमारा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को लाइक शियर और सब्सक्राइब जरूर करें स्वादेश वानी